तेजी मंदी ऐप आपको शानदार मल्टी कैप स्टॉक पोर्टफोलियो बना के देता है। अभी तक का रिटर्न्स 80 परसेंट सी है। आप किसी भी ब्रोकर से लिंक कर सकते हैं। रामदेव अग्रवाल जी इस कंपनी के बोर्ड मेंबर हैं और ये मोतीलाल ओसवाल की सहायक कंपनी है। तो इसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। दोस्तों, आप सभी का फिर से मैं स्वागत करता हूं अपने चैनल LTS में। आज हम 10 कंपनियां ऐसी दिखाएंगे आपको जिनको अगर आप एक लंबे पीरियड के लिए आप अपने पोर्टफोलियो में रखते हैं। साथ ही साथ मैं डिस्क्लेमर के तौर पे दो चीज़ें कहना चाहूँगा कि ये जो स्टॉक्स हैं कभी भी इनमें एक साथ पैसा डालने की ज़रूरत नहीं है। दूसरी चीज़, कभी भी आप छः महीने साल भर इन सब के लिए ऐसी कुछ प्लानिंग मत कीजिए। अगर आपको फंडामेंटली जिनके धंधे अच्छे हैं, जिनका व्यवसाय अच्छा है, उनको आप एक लंबे पीरियड के लिए, लंबे समय के लिए आप उनमें धीरे-धीरे निवेश करें। और जिस प्रकार से अभी गिरावट चल रही है, ऐसे गिरावट में जो एक अपॉर्चुनिटी है, जो भी शेयर ज़्यादा जिसमें गिरावट आती है उसको ख़रीदते जाएं थोड़े-थोड़े करके, और प्राइस का भेदभाव मत कीजिए, क्योंकि बहुत सारी फंडामेंटली अच्छी कंपनियां होती हैं जो बड़ी प्राइस पे मिलती हैं, बट उनकी वैल्यूएशन देखना बहुत आवश्यक है। तो इस तरीके से मैं आपके समक्ष आज दो है दस कंपनियों के बारे में चर्चा करेंगे। और उससे पहले दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लीजिएगा। अगर आपने Telegram चैनल भी हमारा सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर लीजिएगा, क्योंकि कभी-कभी यूट्यूब के नोटिफिकेशंस आपको नहीं प्राप्त होते तो हम वहाँ भी वीडियो डाल देते हैं। पहला स्टॉक हमने चुना है Indian railway catering and tourism यानी IRCTC। इस कंपनी के व्यवसाय के बारे में मुझे कहने की आवश्यकता नहीं है, आप सभी जो है बखूबी परिचित हैं इस कंपनी से। देखिए, हाई जो बना चुका है चौबीस सौ नवासी और अभी बाईस सौ सतहत्तर रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। ध्यान देना होगा कि जो ट्रेन्स वगैरह हैं फिर से खुल रही हैं। एक वर्ष में अगर हम देखते हैं तो सत्तर परसेंट के आसपास के रिटर्न है, जो कि एक बहुत ही कमाल के हैं। छः महीने में साठ परसेंट के आसपास के रिटर्न दिखाई दे रहे हैं। ध्यान देंगे कि ऐसी कंपनियां जिनका व्यवसाय पूरी तरीके से जो है कोविड नाइन्टीन की वजह से प्रभावित हुआ है, फिर भी अगर आपको साठ सत्तर परसेंट एक साल में रिटर्न मिल रहे हैं, और क्या चाहिए। यही एनुअलाइज रिटर्न अगर आपको सत्तर परसेंट छोड़ दीजिए, अगर आपको तीस परसेंट भी मिल जाता है सालाना इन कंपनियों से, आपका पैसा बहुत बड़ा बन जाएगा। दस रुपये की फेस वैल्यू है और चौदह अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस को इसकी लिस्टिंग हुई थी, यानी कि नई लिस्टेड कंपनी है। जिनको और भी बहुत ज़्यादा इन कंपनियों के बारे में जानना है तो मैंने अलग-अलग कंपनियों के जो है बिजनेस वाइज वीडियोस बना रखे हैं। प्राइस टू अर्निंग रेशियो देखिए दो सौ छब्बीस का है। वैल्यूएशन वाइज देखा जाए तो बहुत ही महंगा है, लेकिन चूंकि ये ग्रोथ ओरिएंटेड कंपनियां हैं, फ्यूचर में ये कंपनियां काफ़ी ग्रोथ करेंगी, इसलिए निवेशक जो है इसको भाव दे रहे हैं। दस रुपये चौदह पैसे अर्निंग पर शेयर निकल के आता है। जो प्राइस टू बुक वैल्यू है वो करीब अगर देखें तो चौबीस समय से ज़्यादा चल रहा है। डिलीवरेबल जो है छब्बीस परसेंट के आसपास है और डिविडेंड यील्ड निकल के आ रहा है zero point two two percent, यानी कि डिविडेंड पेइंग स्टॉक है।
दूसरा स्टॉक हमने चुना रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड। अगर आपको कभी ये 1900 के आसपास मिले तो और भी बेहतर है, अट्ठारह उन्नीस सौ के आसपास तो वहाँ से एक्यूमुलेट करना शुरू कर सकते हैं। इस प्राइस पे भी आप एस I P mode पे लेते रहें। एक लंबे समय में हो सकता है कि ये कंपनी आपको अच्छा मुनाफा दे या भविष्य में कभी अपना ये बिजनेस डिमर्जर करती है, मान लीजिए कि रिलायंस रिटेल का अलग करती है, जियो का अलग करती है, तो उसमें भी आपको अच्छा खासा मुनाफा होगा। रिटर्न वाइज अगर हम एक वर्ष में देखते हैं तो यहाँ पे कोई रिटर्न नहीं दिखाई दे रहे हैं। छः महीने में हालांकि साढ़े छः परसेंट के आसपास रिटर्न दिखाई दे रहे हैं। साढ़े तेरह लाख करोड़ के आसपास की market कैप है, दस रुपये की फेस वैल्यू वाला स्टॉक है। प्राइस टू अर्निंग रेशियो है सत्ताईस का, अर्निंग पर शेयर है पचहत्तर का, पीबी रेशियो है इसका वन पॉइंट नाइन फोर का और डिलीवरेबल जो है फोर्टी एट परसेंट से ज़्यादा का है। हाई लो देखते हैं तो अट्ठारह सौ तीस का लोग जा चुका है साल में और हाई बना चुका है तेईस सौ उनहत्तर। अगला स्टॉक हमने चुना है Shyam Metalics and Energy Limited. Shyam की लिस्टिंग अभी 24 जून यानी कि एक महीने पहले ही हुई है और दस रुपये की फेस वैल्यू है। स्टील की बढ़िया कंपनी है। इसका जो पी रेशियो निकल के आ रहा है एट पॉइंट नाइन फाइव का है, अर्निंग पर शेयर है फोर्टी सेवन का और प्राइस टू बुक रेशियो निकल के आ रहा है टू पॉइंट फाइव जीरो का और डिलीवरी इसकी फोर्टी परसेंट के आसपास दिखाई दे रही। चूँकि अभी न्यूली लिस्टेड कंपनी है, ग्यारह परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न दिखाई दे रहे हैं। और हाई लो अगर देखते हैं तो तीन सौ इकसठ का लो जा चुका है और हाई बनाया था चार सौ इकसठ का। इसमें अगर 400 के आसपास अगर आपको कहीं मिले तो आप ज़रूर जो है यहाँ पे एंट्री ले सकते हैं। और यदि आपको लगता है कि मेटल की कंपनीज़ यानी कि जो भी स्टील वगैरह की डिमांड बनी रहेगी, जो इंफ्रास्ट्रक्चर का काम चलता रहेगा देश और दुनिया में, तो ज़रूर आप इस कंपनी को जो है कंसीडर कर सकते हैं अपनी रिसर्च करने के पश्चात। दस हज़ार करोड़ के आसपास इसकी market कैप है, दस रुपये की फेस वैल्यू वाला। अगला स्टॉक आरती सर्फेक्टेंट्स लिमिटेड जो कि डिमर्ज हुआ था, आरती ग्रुप की कंपनी, बढ़िया कंपनी है और इस पर भी हमने अलग से वीडियो बनाया है इसके बिजनेस वाइज, अगर आप चाहें देख सकते हैं। चौदह सौ सत्तर का जो है रेट चल रहा है, हाई जा चुका है सत्रह सौ तीस का और लो था दो सौ बाईस का, क्योंकि डिमर्जर होने के पश्चात काफ़ी इसमें गिरावट आ गई थी। अगर आप ध्यान देंगे कि खुद प्रमोटर्स ने इसमें जो अपनी होल्डिंग इंक्रीज़ की हुई थी, उनको कहीं ना कहीं लग रहा था कि कंपनी हमारी किस प्रकार की है। अभी स्मॉल कैप कंपनी है, एक हज़ार एक सौ चौंसठ करोड़ की market कैप है, दस रुपये की फेस वैल्यू पे। और ऐसा नहीं है कि इन कंपनियों के बारे में हम अनवरत हमने वीडियो नहीं बनाए हैं, जब ये आठ नौ सौ का था तब भी हम वीडियो बना रहे थे। प्राइस टू अर्निंग रेशियो निकल के आ रहा है फिफ्टी थ्री का, अर्निंग पर शेयर है अट्ठाईस का, प्राइस टू बुक रेशियो है एट पॉइंट फोर वन का। अगर इसी तरीके से अर्निंग इंक्रीज होती गई तो ये जो पी और पीबी रेशियो है ये आपको कम दिखाई दे सकता है भविष्य में। और डिलीवरी जो है फिफ्टी परसेंट के आसपास है, डिविडेंड भी पे करता है, जो यील्ड निकल के आ रहा है जीरो पॉइंट टू जीरो, दस रुपये के फेस वैल्यू वाला। एक वर्ष में अगर रिटर्न देखते हैं तो करीब पौने चार सौ परसेंट के आसपास हैं। छः महीने पहले जिन्होंने निवेश किया उनको भी सिक्सटी परसेंट के आसपास रिटर्न यहाँ पे मिल रहे हैं, जो कि बढ़िया है। और बढ़िया आरती ग्रुप ही बढ़िया, अगर आप देखेंगे आरती इंडस्ट्री भी बहुत कमाल की कंपनी है, एक मल्टीबैगर स्टॉक है, तो ऐसी अपेक्षा की जा सकती है उसके ग्रुप के स्टॉक्स के। तो आरती सर्फेक्टेंट्स नज़र में रखिएगा, अगर प्रत्येक गिरावट में जैसा कि आपको मिलता है तो आप एस I P mode पे ख़रीद सकते हैं।
एक finance की कंपनी जो कि आवास फाइनेंशियर्स, हाउसिंग finance की और मीडियम स्मॉल एंटरप्राइज को जो है लोन वगैरह देती हैं, बिजनेस लोन। तो अगर हाई लो देखते हैं तो बारह सौ तिरासी का लो जा चुका है। वर्ष का अगर हम देखते हैं तीन हज़ार चौहत्तर का हाई जा चुका है और अभी ढाई हज़ार के आसपास फिर से ये आ चुका है। एक वर्ष में नाइन्टी परसेंट के रिटर्न है और क्या चाहिए। छः महीने पहले जिन्होंने निवेश किया उनको थर्टी सेवन परसेंट ज़्यादा के रिटर्न मिल रहे हैं, कमाल के हैं। प्राइस टू अर्निंग रेशियो सेवेंटी का, ए पी एस इसका छत्तीस रुपये के आसपास, प्राइस टू बुक रेशियो है एट पॉइंट थ्री सिक्स का और डिलीवरी बहुत ही अच्छी है, सेवेंटी वन परसेंट के आसपास है। दो हज़ार अट्ठारह में इसकी लिस्टिंग हुई थी आठ अक्टूबर को, दस रुपये की फेस वैल्यू वाला है, बीस हज़ार करोड़ के आसपास इसकी market कैप है। तो एक बेहतरीन कंपनी है, मुझे लगता है कि ये कंपनी आपके ज़रूर पोर्टफोलियो में होनी चाहिए। एक लंबे समय के लिए अगर आप रख रहे हैं पाँच से दस वर्षों के लिए तो काफ़ी अच्छे खासे जो है आपको मुनाफा बना के दे सकते हैं, क्योंकि इन कंपनियों की ग्रोथ बहुत ज़बरदस्त है। हिंदुस्तान फूड्स उन्नीस सौ पैंतीस का अगर देखते हैं हाई पच्चीस सौ अठहत्तर तक जा चुका है साल का, उन्नीस सौ पैंतीस रुपये के प्राइस पे ट्रेड हो रहा है और काफ़ी गिरावट है क्योंकि पूरे बाज़ार में गिरावट है। एक वर्ष में रिटर्न देखते हैं तो एक सौ पचहत्तर प्रतिशत के रिटर्न जो कि बहुत ही कमाल के हैं। छः महीने में अगर देखते हैं बत्तीस प्रतिशत के रिटर्न मिल रहे हैं जो कि बहुत ही बढ़िया है। पी रेशियो इसका वन ट्वेंटी का है, वैल्यूएशन वाइज काफ़ी महंगी है। अर्निंग पर शेयर देखते हैं सोलह रुपये तेईस पैसे, प्राइस टू बुक रेशियो एट्टीन का निकल के आ रहा है और डिलीवरी देखिए कितनी अच्छी है, अस्सी प्रतिशत के आसपास। स्मॉल कैप की कंपनी है, चार हज़ार एक सौ चौवन करोड़ की market कैप है, दस रुपये की फेस वैल्यू वाला। तो एक बढ़िया कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग वाले जो एफ एम सी जी की काफ़ी कंपनियां हैं, बाटा के लिए भी शूज़ वगैरह बनाती है, तो इनका कारोबार है, तो बढ़िया है। ये भी ग्रोथ ओरिएंटेड कंपनियां हैं, इसलिए लोग इसको वैल्यू दे रहे हैं। केमिकल की बहुत ही बढ़िया कंपनियों में से एक कंपनी है, आज इसमें काफ़ी गिरावट है, अगर देखते हैं चार परसेंट के आसपास। तीन हज़ार पाँच सौ तीस रुपये की प्राइस पे ट्रेड हो रहा है। फिफ्टी टू वीक हाई जा चुका है चार हज़ार पंद्रह का, लो साल का जो था सोलह सौ बानवे रुपये आज से ठीक एक साल पहले। एक वर्ष के रिटर्न अट्ठासी परसेंट के हैं, अगर छः महीने के रिटर्न देखते हैं तो बयालीस प्रतिशत के हैं। प्राइस टू अर्निंग रेशियो तिहत्तर का है, अर्निंग पर शेयर फोर्टी नाइन का है और प्राइस टू बुक रेशियो है टेन टाइम्स, डिलीवरेबल है ये अट्ठाईस परसेंट से ज़्यादा का। अट्ठारह हज़ार दो सौ अट्ठाईस करोड़ की market कैप, दो रुपये की फेस वैल्यू वाला स्टॉक है और डिविडेंड पे करता है जो कि यील्ड निकल के आ रहा है ज़ीरो पॉइंट थ्री ज़ीरो परसेंट। मुझे लगता है नवीन फ्लोराइन नवीन फ्लोराइन केमिकल की एक बढ़िया कंपनियों में आती है। एक लंबे समय के लिए ऐसी कंपनियों को ज़रूर हमें लेना चाहिए। Prince pipes and fittings limited छः सौ बावन रुपये के प्राइस पे ट्रेड हो रहा है। अगर साल का हाई लो देखते हैं तो एक वर्ष पहले एक सौ पाँच रुपये का ट्रेड कर रहा था और हाई जा चुका है सात सौ चौरानवे और इतना ज़्यादा जो है रिटर्न बना के दिया था। अब प्रॉफिट बुकिंग हुई है, market में गिरावट भी है, लगातार इसमें प्रॉफिट बुकिंग देखी जा रही है। तो रिटर्न अभी भी जो दिखाई दे रहे हैं वर्तमान 500 परसेंट के आसपास एक साल में, जो कि बहुत ही कमाल के हैं। छः महीने पहले जिन्होंने निवेश किया उनको भी एक सौ इक्कीस प्रतिशत के रिटर्न दिखाई दे रहे हैं। प्राइस टू अर्निंग रेशियो देखते हैं बत्तीस का है, अर्निंग पर शेयर देखते हैं तो बीस रुपये सोलह पैसे और पीबी रेशियो निकल के आ रहा है सिक्स पॉइंट एट एट का और डिलीवरी इसकी सिक्सटी परसेंट के आसपास है और डिविडेंड भी पे करता है जो कि यील्ड निकल के आ रहा है ज़ीरो पॉइंट फाइव थ्री परसेंट। दस रुपये की फेस वैल्यू वाला है। दो हज़ार उन्नीस में इसकी दिसंबर में लिस्टिंग हुई थी। सात हज़ार तीन सौ तेरह करोड़ की इसकी market कैप है।
अब ध्यान देंगे कि pipes, Prince pipes and fittings पे हमने अलग से भी वीडियो बनाया हुआ है बिजनेस को लेकर, अगर आप चाहें देख सकते हैं। बेहतरीन कंपनियां हैं। हाँ, थोड़ी सी बहुत ओवर वैल्यूड हो गई थी, बहुत ज़्यादा भाग चुका था, इस वजह से इसमें करेक्शन देखा जा रहा है। बट अगर देखें जिस प्रकार से C P V C, P V C pipes का जो कारोबार है, प्लास्टिक की जो टंकी वगैरह या बहुत सारे और भी अन्य चीज़ें बनाती हैं, ये पूरे इंफ्रास्ट्रक्चर पर डिपेंड है और ये कंपनियों की डिमांड अनवरत बनी रहेगी। जिस प्रकार से आप आस्ट्रल पाइप का देख सकते हैं, काफ़ी उसने अच्छा एक मल्टी बैगर रिटर्न दिया है। तो चूंकि ये भी अभी नई लिस्टेड कंपनी है और 2019 की, तो मुझे लगता है कि 8-10 सालों में ये कंपनी में काफ़ी अच्छा खासा मुनाफा आपको बन सकता है। डिक्सन टेक्नोलॉजीज़ सबका चहेता स्टॉक जो कि आज चार हज़ार तीन सौ बयासी रुपये की प्राइस पर ट्रेड हो रहा है, इसमें भी तीन परसेंट के आसपास से गिरावट है। बहुत ही ज़्यादा वैल्यूएशन वाइज महंगा, लेकिन इसको वैल्यू इसलिए दी जा रही है कि जो यहाँ की जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनियाँ हैं, अगर आप देखें जिस प्रकार से भारतवर्ष की जो अर्थव्यवस्था है, एक अर्थव्यवस्था का हब बनने वाला है। इकोनॉमिक में अगर देखें दुनिया में छाने के लिए भारतवर्ष तैयार है और चाइना में जो एंटी चाइना सेंटीमेंट चल रहा है उसका भरपूर लाभ उठाने की कोशिश में है। तो हमें लगता है जो जो इलेक्ट्रॉनिक कंज्यूमर में लीडर है, अगर आप देखेंगे मोबाइल, टीवी, ये सारी चीज़ें बनाता है और इसी वजह से इतने महंगे पी पे मिल रहा है। अगर इसमें गिरावट में आपको मिलता जाए तो ज़रूर अपनी क्षमता के अनुसार एक एक शेयर लेते जाएं, कभी एक साथ पैसा ऐसे कंपनियों में ना डालें। बहुत पहले बहुत छोटी प्राइस का हुआ करता, जब दो ढाई साल पहले हम इसको देखते थे कभी छोटी प्राइस का हुआ करता था, फिर ये स्प्लिट भी हुआ, दो की फेस वैल्यू वाला है। छब्बीस हज़ार चार सौ बासठ करोड़ की market कैप है। एक वर्ष में 200 परसेंट के आसपास के रिटर्न है। छः महीने में इसने 56 परसेंट के रिटर्न दिए जो कि कमाल के हैं। प्राइस टू अर्निंग रेशियो डेढ़ सौ का है, ईपीएस जो है तीस का है, price to book ratio thirty four का, डिलीवरी इसकी जो है अट्ठाईस परसेंट है और मामूली से डिविडेंड पे करता है। 2017 की लिस्टेड कंपनी है और हमें लगता है कि एक लंबे समय के लिए इसको कंसिडर किया जा सकता है, बढ़िया कंपनी है। एफएमसीजी में अगर हम देखते हैं जिस प्रकार से उभर के कंपनी आई है, जिस प्रकार से अपने आप को ट्रांसफॉर्म किया है इसने, टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट्स 755 के प्राइस पर ट्रेड हो रहा है। एक वर्ष में 84 परसेंट के रिटर्न दिखाई दे रहे हैं। छः महीने पहले जिन्होंने निवेश किया उनको इकतीस प्रतिशत के रिटर्न मिल रहे हैं। हाई जा चुका है सात सौ अट्ठासी का, अपने हाई के आसपास ही ट्रेड कर रहा है और एक साल पहले 400 के आसपास था। सत्तर हज़ार करोड़ के आसपास की इसकी market कैप है, एक रुपये की फेस वैल्यू वाला है। पी रेशियो इसका 81 का, अर्निंग पर शेयर नौ रुपये चवालीस पैसे, price to book ratio four point eight zero और डिलीवरी इसकी जो है पैंतीस परसेंट के आसपास है। डिविडेंड भी पे करता है जो कि यील्ड निकल के आ रहा है zero point five three. Tata group का एक बढ़िया कंपनी है, मुझे लगता है कि ये भी आने वाले समय में आपको अच्छा खासा इसमें मुनाफा देखने को मिल सकता है, जिस प्रकार से अपने आप को इन्होंने जो है चेंज किया है। तो इस प्रकार से दोस्तों हमने 10 कंपनियों के बारे में चर्चा की आप लोगों के समक्ष और मुझे लगता है कि यहाँ पे स्पष्ट तौर पे मैं कहना चाहूँगा, ये मेरी अपनी सोच थी कि किन कंपनियों को जो जिनकी ग्रोथ बहुत अच्छी हो सकती है भविष्य में, दस से पंद्रह सालों में, अगर पाँच से दस साल पंद्रह साल तक अगर आप होल्ड कर सकते हैं अपने फ्यूचर के लिए, तो हो सकता है इन कंपनियों में एक दो कंपनियां आपको जो है झटका दें, बट ओवरऑल मुझे लगता है जिस प्रकार के इनके प्रोडक्ट्स हैं, जिस प्रकार के इनके बिजनेस हैं, इन कंपनियों में कुछ कंपनियां हैं आपको ज़रूर जो है मालामाल बना सकती हैं। तो इस तरीके से दोस्तों अपनी रिसर्च करने के बाद, अपनी स्टडी करने के पश्चात इन कंपनियों को आप कंसीडर करें और कभी भी एक साथ पैसा ना डालें। हमेशा जो है गिरावट में, क्योंकि गिरावट देखिए होती रहती है। अब जैसे देखिए प्रिंस पाइप में गिरावट हो रही है, तो इस गिरावट में प्रतीक्षा करें, जब लगे कि हाँ अब थोड़ा सा market का माहौल ठीक लग रहा है, उस समय एंट्री लें, या फिर जो है आप थोड़े-थोड़े करके प्रत्येक गिरावट में खरीदते जाएं। तो दोस्तों इस तरीके से दस कंपनियों के बारे में आज हमने चर्चा की। आपके भी कोई विचार हों, सुझाव हों, कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर रखना चाहें तो रख सकते हैं। बहुत-बहुत धन्यवाद।